हेलो फ्रेंड्स, आज के हमारे इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे nem raj sunda book free lecture series के टॉपिक ENGENEERING के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। Agriculture engineering, father of agriculture engineering in India. India में एग्रीकल्चर ENGENEERING के फादर है प्रोफेसर मसोन वाक। तो इंडिया में 1961 में सबसे पहले ट्रैक्टर बनाया गया था इंडिया में। वो ट्रैक्टर कौन था? M S Eicher Good Earth. Agriculture institute Allahabad 1942-43 में बना था। At present agriculture machinery population is estimate at about 150 million which include about 3 million tractor. मतलब प्रेजेंट में क्या होता है, 150 मिलियन के लगभग जो एग्रीकल्चर मशीनरी वो बनाई जाती है, जिसमें से क्या 3 मिलियन ट्रैक्टर बनाए जाते हैं, 2.5 लाख ट्रैक्टर पर ईयर बनते हैं और 10,000 पावर टिलर पर ईयर बनाई जाती है। Average man can develop maximum power about 0.1 horse power 74.6 watts for doing farm work. मतलब एक जो एवरेज मैन होता है वो कितना अपना power, maximum power develop, maximum power develop कर सकता है, 0.1 हार्स पावर या फिर, अ, 74.6 वाट जो होता है वो डेवलप कर सकता है एक average man. First bachelor degree course in agriculture engineering in India. जो फर्स्ट एग्रीकल्चर ENGENEERING का बैचलर कोर्स है वो इलाहाबाद में स्टार्ट हुआ था। Indian society of agriculture engineering I S A E ये इस्टेब्लिश हुई थी 1960 में आई आई टी खड़गपुर में और प्रेजेंटली इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? न्यू दिल्ली में। I S A E publication, journal of agriculture engineering, agriculture engineering today. और जो इंडिया है वहाँ पर जो टोटल एनर्जी प्रोड्यूस होती है उसमें, अ, जो 56% ऑफ थर्मल पावर के द्वारा, जो हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर के द्वारा 36%, न्यूक्लियर पावर के द्वारा 16% और बाकी जो बची हुई है डीजल और गैस बेस्ड जो पावर होते हैं उनके द्वारा प्रोड्यूस होती है। Power developed by an average pair bullocks is about 1 horse power, 746 watts for usually farm work. एक फार्म वर्क में क्या होता है, एक जो एक पेयर बुल होता है, मतलब दो बेल, एक पेयर जो होता है बुल का, उसके द्वारा एक horse power energy produce power produce किया जाता है, यहाँ पे 746 watt. The average force a draft animal can exert is nearly 1/10 of its body weight. जो एक ड्राफ्ट एनिमल है, जो मतलब का जो वर्किंग एनिमल है, उसके द्वारा क्या कहता है, अपनी बॉडी का जो 1/10 पार्ट होता है वो एनर्जी प्रोड्यूस की जाती है, मतलब वो इतना काम में अपना लगा देता है, अपनी बॉडी का 10वां भाग। The farm holding in India are classified as. Farm holding के आधार पर हम देखें तो इंडिया को 5 क्लासिफिकेशन डिवाइड किया गया है, marginal farmer, small farmer, medium farmer, semi medium farmer और लार्ज फार्मर। जो मार्जिनल फार्मर है उनके पास 1 हेक्टेयर से भी कम लैंड होती है, स्मॉल फार्मर के पास 1 से 2 हेक्टेयर, सेमी मीडियम के फार्मर के पास 2 से 4 हेक्टेयर और मीडियम के पास 4 से 10 और लार्ज फार्मर के पास 10 हेक्टेयर या इससे ज़्यादा होती है। अपने इंडिया में सबसे ज़्यादा मार्जिनल फार्मर्स हैं। The most popular tractor is found in 31 to 40 horsepower segment, which account for 60% of the total sales in the country. अपने इंडिया में जो सबसे ज़्यादा पॉपुलर ट्रैक्टर है वो इकतीस से 40 हार्स पावर के हैं और ये मतलब टोटल जो सेल होता है इंडिया में ट्रैक्टर का, उनमें 60% तो 31 से 40 हार्स पावर के ही ट्रैक्टर सेल होते हैं।
Thermal efficiency for diesel engine, diesel engine की थर्मल एफिशिएंसी होती है बत्तीस से अड़तीस परसेंट और पेट्रोल इंजन की होती है पच्चीस से बत्तीस percent. Unit power available for crop production India is about 1.35 kilowatt per hectare, but for desirable level of agriculture production power requirement about 2.15 kilowatt per hectare. India में कितनी प्रोड्यूस होती है यूनिट अवेलेबल 1.35 किलोवाट पर हेक्टेयर, लेकिन डिजायरेबल कितनी है 2.15 किलोवाट पर हेक्टेयर। बायोगैस और कार्बन डाइऑक्साइड के जो मिक्सचर होता है उसको बोलते हैं बायोमास। इसमें कितनी मीथेन होती है पैंतालीस सत्तर परसेंट और कार्बन डाइऑक्साइड होता है इसमें तीस से पैंतीस परसेंट। बफेलोस, बफेलोस जो होती है वो पंद्रह किलोग्राम डंग पर डे, मतलब जो गोबर रहता है वो पंद्रह किलोग्राम पर डे देती है। बुलॉक्स और काउस जो होती है दस किलोग्राम डंग पर डे। और जो काउस होता है, काउस क्या होता है, गाय का जो बछड़ा होता है उसको बोलते हैं काउ, ये पाँच किलोग्राम डंग पर डे प्रोवाइड करता है। बायोगैस कैलोरीफिक वैल्यू, बायोगैस की कैलोरीफिक वैल्यू होती है पैंतालीस सौ kilo calorie per metre cube. Suitable condition for biogas production, biogas production के लिए पीएच चाहिए होता है सेवन टू एट और टेम्परेचर होना चाहिए पैंतीस डिग्री सेंटीग्रेड। केटल डंग और वाटर रेशियो बायोगैस स्लरी, जो बायोगैस की स्लरी बनाई जाती है उसमें गाय का जो डंग है और वाटर है उसका रेशियो रहता है फोर इस टू फाइव या one is to one. Wind energy, the speed required for operation for wind mill, wind mill जो होती है उसके ऑपरेशन के लिए रिक्वायरमेंट कितनी होती है, दस से पंद्रह किलोमीटर पर आवर चलनी चाहिए wind. Two types of wind mill, दो टाइप की विंड मिल होती है, horizontal axis and vertical axis rotor. Horizontal axis rotor, axis of rotation to the direction of wind, multi blade, propeller, most commonly use होता है sail type. Solar energy, temperature of sun five seven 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 degree kelvin. Radiation range from sun हम देखते हैं तो, अ, पॉइंट फोर माइक्रोमीटर अगर होगी तो मैक्सिमम अवेलेबल रेंज है। Less than point four micrometer ultraviolet radiation है eight percent of radiation. Point four to point seven micrometer visible radiation होती है फोर्टी सिक्स परसेंट और greater than point seven micrometer infrared radiation होती है forty six percent. Solar constant, solar radiation received per second by surface of unit area held normal to the direction of sun rays at mean earth sun distance, it value तेरह सौ पचास वाट पर मीटर स्क्वायर और one point nine four calorie per second पर मीटर स्क्वायर। देखो सोलर इंस्टेंट क्या होता है कि हमारे एटमॉस्फेयर पर जो एक यूनिट एरिया में एक यूनिट टाइम में जितनी भी लाइट पहुंचती है सन से अर्थ तक, उसको क्या बोलते हैं, सोलर कांस्टेंट बोलते हैं। सोलर कांस्टेंट की वैल्यू क्या होती है, तेरह सौ पचास वाट पर मीटर स्क्वायर या फिर one point nine four calorie per second पर मीटर स्क्वायर। रेडिएशन मेजर, रेडिएशन का मेजरमेंट करने के लिए कुछ इंस्ट्रूमेंट होते हैं, जैसे पायरी हेलियोमीटर। पायरी हेलियोमीटर का यूज किया जाता है बीम रेडिएशन जो डायरेक्ट रेडिएशन आती है उसको मेजर करने के लिए। पायरेनोमीटर टोटल रेडिएशन को मेजर करता है, टोटल रेडिएशन माइनस जो एक्यूरेट रेडिएशन है उसको मेजर करता है।
Solarimeter total radiation minus inaccurate radiation को मेजर करता है और पायरोमीटर वेरी हाई टेम्परेचर, जो वेरी हाई टेम्परेचर होता है उसको मेजरमेंट कौन करता है? Pyrometer. Collection of solar radiation के तीन तरीके हैं, by flat plate collector, focusing on concentric collector और फोटोवोल्टिक सेल। अब हम देखते हैं by flat plate collector, temperature range 40 centigrade to 100 centigrade, यानी अगर टेम्परेचर की रेंज 40 से 100 के बीच में है तो उसको फ्लैट प्लेट कलेक्टर के द्वारा, अ, मेजर किया जाएगा, कलेक्शन किया जाएगा। फोकसिंग ऑन कंसंट्रेटेड कलेक्टर, अगर 100 डिग्री सेंटीग्रेड से ज़्यादा टेम्परेचर है तो उसको फोकसिंग कलेक्टर, कलेक्टर के द्वारा करेंगे। और फोटोवोल्टिक सेल क्या होता है? Directly convert solar energy into electricity made from silicon separate by thin barrier with conversion efficiency is about 10%। जो फोटोवोल्टिक सेल क्या रहता है, ये सोलर एनर्जी को डायरेक्ट इलेक्ट्रिसिटी में चेंज करता है। ये सिलिकॉन का बना होता है, यहाँ पर एक बैरियर होता है और इसकी जो कन्वर्जन इफिशियंसी वो कितनी होती है? 10%। साल्ट कंटेंट इन वाटर हम देखते हैं, portable water content less than 550 M P P M of salt. P P M मतलब क्या? पार्ट्स पर मिलियन। तो पोर्टेबल वाटर क्या होता है? जो ड्रिंकिंग वाटर होता है, ड्रिंकिंग वाटर जो होता है उसमें क्या होता है कि जो सा-, साल्ट होता है 550 पीपीएम से कम होता है। सी वाटर में 30,000 से 40,000 पीपीएम साल्ट पाया जाता है और जो ग्राउंड वाटर है इसमें लेस देन 2000 से 3000 पीपीएम ऑफ साल्ट पाया जाता है। सोलर स्टील, जो सोलर स्टील है एक डिवाइस है जो क्या करती है, सेलाइन वाटर को पोर्टेबल वाटर में, मतलब जो, अ, सेलाइन वाटर जिसे सॉल्ट है उसको ड्रिंकिंग वाटर में चेंज कर देती है। Green house is structure made of polythene या reinforced fibre to provide control condition for crop production. Green house क्या है? एक पॉलीथीन या रेनफोर्स्ड फाइबर का एक स्ट्रक्चर है जो क्रॉप प्रोडक्शन के लिए कंट्रोल कंडीशन प्रोवाइड करती है। टेम्परेचर को, ह्यूमिडिटी को, सबको यहाँ पे क्या कहता है और मैनेज करके रखा जाता है। तो human power, human a strong man's power equal to, एक स्ट्रॉन्ग मैन का पावर इक्वल होता है पॉइंट वन हार्स पावर, मतलब एक स्ट्रॉन्ग मैन जो होता है पॉइंट वन हार्स पावर के, अ, वो बराबर अपना पावर प्रोड्यूस कर सकता है या 75 वाट। जो एवरेज मैन होता है, एवरेज मेल जो होता है वो six zero point zero six kilo watt साठ वाट कर सकता है। एवरेज फीमेल कर सकती है zero point zero four eight kilo watt 48 watt और average children power equal to zero point zero three zero kilo watt या फिर 30 वाट के बराबर पावर प्रोड्यूस करते हैं। एनिमल पावर का हम देखते हैं तो जो एक एवरेज पेयर ऑफ बुलॉक होता है वो 1 हार्स पावर के इक्वल पावर प्रोड्यूस करता है। Animal power according to their body weight, body weight के अकॉर्डिंग हम देखेंगे तो जो बुलॉक्स है वो अपनी बॉडी का 10% पावर प्रोड्यूस कर सकता है, बफेलो 12%, केमल 18% और डंकी 32% of body weight power produce करता है। Animal classified on basis of body weight, body weight के हम देखें तो हेवी एनिमल किसे कहा जाएगा, जिसका वेट, अ, 500 किलोग्राम से ज़्यादा होगा, 400 से 500 किलोग्राम वेट है तो वो लार्ज एनिमल है, 300-400 किलोग्राम है तो लार्ज मीडियम एनिमल है और स्मॉल एनिमल जो होता है वो होता है 200 से 300 किलोग्राम का।
Average command area, command area मतलब क्या कि वन पेयर ऑफ मशीनरी की बात की यहाँ पे कि अगर एक पेयर ड्रॉट एनिमल है तो उसका कमांड एरिया होता है दो हेक्टेयर, मतलब वो इतने एक दो हेक्टेयर अगर एरिया है हमारा तो वहाँ पे एक पेयर जो बुलॉक का तो सेट मतलब सफिशियंट है। पावर टिलर अगर पाँच हेक्टेयर लैंड की हमको जुताई करनी है तो वहाँ पर एक पावर टिलर सेटिस्फाई है, और पंद्रह हेक्टेयर लैंड की अगर जुताई करनी है तो वहाँ पे एक ट्रैक्टर की आवश्यकता होती है, मतलब एक ट्रैक्टर कमांड एरिया कितना है पंद्रह hectare. Mechanical power, the thermal efficiency of diesel engine, diesel engine की थर्मल एफिशिएंसी होती है thirty two to thirty eight percent. Thermal efficiency of petrol engine पच्चीस से बत्तीस percent. A power tiller can command about, power tiller कितना एरिया कमांड कर सकता है पाँच hectare land. A tractor twenty six point one kilowatt can command about पंद्रह hectare land. Inflation pressure of rear wheel of tractor, जो रियर व्हील ऑफ ट्रैक्टर है उसका इन्फ्लेशन प्रेशर रहता है point eight to one point five kilogram per centimetre square. Inflation pressure of front wheel of tractor one point five to two point five kilogram per centimetre square. Highest tractor production which country, वो कौन सी कंट्री है जो ट्रैक्टर का हाईएस्ट प्रोडक्शन करती है, वो इंडिया करती है, टोटल वर्ल्ड का forty four percent. The first tractor in India was brought in which year, first tractor India में कब खरीदा गया था उन्नीस सौ चौदह में, और फर्स्ट ट्रैक्टर बनाया गया था नाइनटीन सिक्सटी सिक्सटी वन में। In which year pump set were introduce in the country, pump set जो इंट्रोड्यूस हुए थे कंट्री में उन्नीस सौ तीस में। In which year high horse power crawler tractors were imported under the aegis of Central Tractor Organization mainly for land development and to eradicate obnoxious weed canes grasses nineteen forty. In which year the first degree program in agriculture engineering was started in Allahabad Agriculture Institute? Allahabad Agriculture Institute में फर्स्ट डिग्री प्रोग्राम स्टार्ट हुआ था एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग के लिए नाइनटीन फोर्टी टू में। First Indian Institute of Technology at Kharagpur was establish in which year? IIT Kharagpur सबसे पहले एस्टेब्लिश हुआ था नाइनटीन फिफ्टी वन में। In IIT agriculture engineering programme started in which IIT agriculture programme कब स्टार्ट हुआ था नाइनटीन फिफ्टी टू में। Production of machinery in India is descending order, हम देखते हैं सबसे ज़्यादा इंडिया में कौन सी मशीनरी का प्रोडक्शन होता है, तो पंपिंग सेट सबसे ज़्यादा बनाए जाते हैं, उसके बाद स्प्रे एंड डस्टर, फिर ट्रैक्टर्स, पावर टिलर्स और कंबाइंड हार्वेस्टर। सबसे ज़्यादा क्या बनता है इंडिया में पंपिंग सेट। अब हम देखते हैं कि कौन कौन से इक्विपमेंट कहाँ से डेवलप किए गए हैं। तो एयर स्लीव बूम स्प्रे ये डेवलप किया गया है एम पी यू ए टी के द्वारा। Tractor operated garlic planter M P U A T के द्वारा किया गया है। Twine auger digger, uh, sugar cane planter P A U Punjab agriculture university के द्वारा डेवलप किया गया। Flail type forage harvester cum chopper ये भी पी ए यू के द्वारा डेवलप किया गया। एक ट्रैक्टर माउंटेड रोटरी फरो या ट्रेंचर ये T N A U Tamil Nadu agriculture university Coimbatore के द्वारा। A three row tractor mounted rotary weeder T N A U के द्वारा किया गया। एक tractor mounted rotary furrow trencher T N A U Tamil Nadu agriculture university के द्वारा और power tiller mounted air assisted seed drill ये भी टी एन ए यू के द्वारा डेवलप किया। Equipment and their field capacity ये टेबल बुक में दी गई है, आप इसमें एक बार देख लीजिए कि फील्ड कैपेसिटी कौन कौन से इक्विपमेंट की क्या रहती है। Thank you for watching, like and subscribe.